नमस्कार स्वागत है आपका और्यान्यूज में मैं हूँ आपके साथ सुमनबाल देश में जानलेवा करोना वाइरस के ओमिक्रोन वैरियंट का खत्रा लगातार बढ़ रहा है देश में अब तक इस वैरियंट के 32 केस आ चुके हैं और अकेले महारास्ट में 17 नए केस आ चुके हैं और महारास्ट में एक बार फिर डरा हुआ देखने को मिल रहा है और ये डर यूपी तक पहुंच रहा है क्योंकि देश के सबसे बड़े सूबे में चुनाव है और धरावी में जो इसको तरह तनी भी देख रही है और इसके साथ ही आपको बता दे कि मुंबई में 3 नए केस मिले हैं जिसमें से 1.3 साल की बच्ची भी शामिल है महारास्ट में कुल साथ नए मामले सामने आने के बाद देश में अब तक ओमिक्रोन के कुल 32 मरीज हो चुके है ओमिक्रोन के खत्रे को देखते हुए मुंबई पुलिस ने जुलूस रैली और सभी मोर्चे पर रोक लगा दी है लेकिन सवाल है कि अगर मुंबई में रैली पर रोक लगा दी गई है तो क्या उत्तर परदेश क्या है जहां चुनावी माहौल गर्मा रहा है और रैलिया की संख्या भी उसमें आने वाली भीड बढ़ती ही जा रही है यूपी में भले ही चुनावी माहौल है लेकिन दूसरे राज्यो में सक्ती बरती जा रही है नितियायोग के सदसे वीके पॉल तीसरी लहर को लेकर ही लोगों को चेताया है विके पॉल ने बताया है कि विश्व संगठन को लेकर भी यानि कि डबलो एच्चो ने भी ओमिक्रोन वेरियंट के वैशिक सोरूप को चेतामनी दी है और ऐसे में भारत में फेस मास्क का घटना वियोग और चिंता का कारण बनाया जा रहा है एक साल तक किसान सडकों पर डटे रहे खुले आसमान के नीचे तंबू और टेंट के भीतर गर्मी सर्दी सब सहते रहे लेकिन आज किसानों के चेहरे पर कोई परिशानी नहीं है बलकि उनके भीतर जीत का भाव है किसानों में जश्न का महौल है और कानून वापसी की मांग मनमा कर आज किसान घर लोट रहे है और इस बात तो आपको बता दें कि इस बात किसानों की जीत की बात सामने आई है और किसानों ने आज पूरे देश में विजे दिवस मनाने का भी एलान कर दिया है और दिल्ली से हरियाना तक की किसान अपने घरों को लोट रही है वही नैशनल हाईवे चोवालिस पर अंदोलन के दोरान बनाए गए इटो के मकानों को तो उड़ने का भी काम कर दिया जा रहा है और सडक से तंबू टेंट और पंडाल जो है वो भी हटाए जा रहे है अंदोलन कारी ये भी कह रहे है कि किसानों ने ट्रेक्टर ट्रोलियों तक में घर बना रखा था और अब ये ट्रेक्टर ट्रोलिया पंजाब, हरियाना और यूपी के खेतों में वापस पहुचेगी अंदाता अनाज उगाने के काम में जुट जाएंगे और दिल्ले की चमचमाती सडकों पर एक साल बाद गाडियां फिर से दोड़ती हुई नजर आएंगी अंदोलन खतम करने के एलान के साथ ही किसानों ने घर बापसी के लिए 11 और 12 दिसंबर की तारिक ते की ही दिल्ली की सीमाव से लोटते वक्त ही किसानों का पंजाब सरकार स्वागत करेगा और इसका एलान सियम चरंजीत सिंग्छनी ने भी किया है किसान मजदूरों और सहिफ्ट किसान मोरचा को बढ़ाई देते हुए कि यह केंद्र सरकार के खिलाफ किसानों की जीत है और राज्य सरकार अपनी माटी के बेटों का स्वागत करेंगी सिंगों बॉर्डर से किसान अंबाला तक साथ जाएंगे और फिर अपने अपने जिले में जाएंगे लेकिन उनके घर दूर है वो फतेवपुर साहिब के ही आज सी की रात रुकेंगे और जबकि टिकरी बॉर्डर पर आंदोलन कर रहे किसान पठियाला की रास्ते पंजाब पहुचेंगे कुछ मिला आपको बता दे कि इसको लेकर भी कहा जा रहा है कि कुल मिला कर कल यानी 12 दिसंबर तक सभी किसानों के अपने अपने घर पर पहुच जाने का कारेकरम है वही 13 दिसंबर को किसान अमरित सर में शीरी दरबार साहब में मत्था टेकेंगे और 15 दिसंबर के बाद सभी पंजाब हर्याना सब जगह टोल, मॉल और पैट्रोल पंप में चल रहा परदर्शिंग खतम हो जाएगा 15 दिसंबर तक किसानों की टोली पंजाब हर्याना समेत दिल्ली की सडकों पर पूरी तरह से खाली दिखाए देगी और इसके साथ ही कहा जा रहा है कि दिल्ली गाजेपूर बॉर्डर पर भी बेरिकेटिंग भी हट जाएगी और दिल्ली मेरट और एक्सप्रेस में पर गाडिया फिर से दोड़ती हुई नजर आने लगेंगी परधान मंत्री नरेंद्र मोदिया जुत्तर परदेश के बलरामपूर जिले में दोरा करेंगे और सर्यू नहरास्ट्य परियोजना का उद्गाटन करेंगे जिससे 14 लाख हेक्टेर से ज़्यादा भूमी की सिचाई के लिए पानी मिलेगा और छेतर में लगभग 29 लाख किसानों को फाइदा भी पहुचेगा परदान मंत्री कार्याले नहीं ये जानकारी दी हैं पीएमो ने शुकरवार को एक बयान में बताया कि परदान मंत्री मोदी शनिवार को बहराइच और बलरामपूर से होकर गोरतपूर तक जाने वाली 318 किलो मीटर लंबी और करीब 9800 करोड रुपे की लागत वाली परदान मंत्री ने इस परियोजना का अपना ध्यान के इंद्रित किया है और इस परियोजना को लेकर भी पूरा करने के लिए मकसद से ही मोदी साल 2016 में ही इसे परदान मंत्री क्रिशी सिचाई योजना के अंतरगल में ले आये हैं और इसे समय सीमा के भीतर ही पूरा करने का लक्षे भी निर्थारित किया है पियमो ने बताया कि इसे सरकार जो है सकार करने के लिए भी भूमी अधिकरण और कानूनी उडचनों सहित अन्य समस्याओं का समधान निकाला गया और इसी का परिणाम है कि इस महत्वपुर्ण परियोजना का काम चार सालों के भीतर ही पूरा कर लिया गया पियमो ने कहा कि इस परियोजना को 9,800 करोड़ रुपे में पूरा किया गया इसमें बतादे आपको कि 4,600 करोड रुपे का प्राउधान पिछले 4 सालों से किया गया है और इस परियोजना में 5 नदियों को भी जोड़ा गया है घागरा, सर्यू, राप्ती और बाडगंगा और रोहिन नदियों को जोड़ने हुए ही इसको 318 किलो मीटर लंबी मुखे नहर और इससे जुड़ी 6,600 किलो मीटर लिंक नहरोवाली उक्त नहर से ही पुरवाचल के 9 जिलो बहराईच और बलरामपूर गोड़ा और बस्ती महाराजगंज, सिधार्थ नगर, संत कबीर नगर और गोरकपुर के लगभग 29 लाग किसानों खुल लाब मिलेगा यूपिके वहराईच पहुँचे सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी के रास्टी अधिया शोम परकास राजबर ने विजेपी सरकार पर जम कर हमला बोला है यहां महापंचायत में मुख्य अधिति के रूप में ही पहुचे ओम परकास राजबर ने उतर परदेश की योगी आधितिनाथ की विजेपी सरकार पर निशारत साथते हुए कहा कि परदेश की जनता योगी जिके सांड से परेशान है और वही राजबर के चुनोती देते हुए कहा कि चुनाव आयोग की भी उकात नहीं है कि पिये मोदी और सीयम योगी के कहने पर हमारे सिंबल को रोक दे और दरसल आपको बता दे कि जनपत बहराईज के बलहा विधान सभा छेतर में समाजवादी पार्टी और सुहेल देव भारतिये समाजपार्टी के द्वारा एक महापंचायत का आयोजन किया गया और इस महापंचायत में सुभा सपा रास्टी अध्यक्ष ओमपरकास राजभर ने मुख्य अतिती के तौर पर शिर्कत भी की और इस कारिक्रम में ओपी राजभर ने विजेपी सरकार पर चम कर निशान असाधा उन्होंने कहा कि योगी जी के सांड से लोग परिशार हैं ये सांड गरीब किसान की फसल को चर रहे हैं जिसे किसानों ने अब बदलाओ का मन बना लिया है और ओम परकाश राजभर ने सुभा सपा के सिंबल को चुनावायोग द्वारा वापस लेने के सवाल पर चुनावायोग को खुली चुनोती देते हुए कहा कि ये भारतिय जनता पार्टी की ओम परकाश राजभर को पदनाम करने की साजश है उन्होंने कहा कि किसी की मा ने इतना दूर नहीं पिलाया कि हमारे सिंबल को रोक दे और ओम परकाश राजभर ने चुनावायोग को चैलेंज करते हुए कहा कि मैं चैलेंज देता हूँ पियम मोधी और योगी के कहने पर भी चुनावायो की ओकात नहीं कि हमारे सिंबल को रोग दे उन्होंने ये भी कहा कि हम सिस्टम में रहते हैं और हमारा सिंबल छड़ी है और हम उसी पर चुनाव लड़ेंगे हमें कोई नहीं रोग सकता फिरोजाबाद में उतर परदेश के उप मुखे मंत्री केशो परसाद मोरया ने 661 करोड रुपे की लागत से 143 परियोजनाव का लोकारपड किया लोकारपड कारिकरम के बाद उन्होंने मंच से भाशर देते हुए समाजपाटी को लेकर जमकर निशाना भी साधा है उन्होंने कहा कि 2017 में अगर आपने सपा को चुन लिया होता तो सपा अराज़कता करती और देश को बरबाद कर दिया होता और अखलेश यादव की रैली में उमंड ने वाली भीड को लेकर भी उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि 2017 से पहले भी दिखाई देती थी लेकिन इससे कुछ नहीं होने वाला मोर्या ने नया नारा दिया है कहा 2022 में 100 में से 60 हमारा है और 40 में बटवारा है बटवारे में भी हमारा है और रैली में आई भीर से उन्होंने कहा कि आप हनुमान जी की तरहा शक्तिशाली हो आप 403 सीटे भी जीत सकते हैं मोर्या ने दावा किया कि 2022 के नतीजे आने के बाद कई नेता विदेश चले जाएंगे और सब्बा की मुखिया को विजेपी की वैक्सिन बताने पर भी अड़े हातों लिया है उन्होंने और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमने 125 करोड लोगों को वैक्सिन लगाई है मीडिया के सवालों का भी मोर्या ने जवाब देते हुए कहा कि उनसे पूछा गया जब कि विकास की बाते करने वाली पार्टियां अब अबबा जान, चचा जान और जिन्ना लाल टोपी, काली टोपी और जाली टोपी पर आ गई है इसको आप कैसे देखते हैं तो उन्होंने कहा कि दृष्टी करण की राजनिती करने वालों को दर्द होता है हम राश्ट भक्त जिन्ना के नाम लेने वाले लोगों को जबाब देंगे अगर उससे उनको परहेज होता है तो देश के दुश्मनों का नाम लेना बंद करें और दृष्टी कोन को लेकर भी बंद करें और इसके साथ उन्होंने कहा कि गुंडों को संडरक्षन देना बंद करें उन्होंने दावा किया कि 2022 में फिरोजाबाद की सबी सीटों पर कमल खिलेगा और उत्तर परदेश में 300 से ज़्यादा सीटे जीत कर फिर से सरकार बनाएंगे उन्होंने ये भी कहा कि गुंडा राज की बापसी ना हुई है और ना होने पाएगी कमल खिला है कमल खिलेगा शहेद कुलदीप सिंग राव का कल अपने प्रितक गाउ में अंतिन संसकार होगा और कुलदीप के चचेरे भाई मनोज राव ने बाचित करते हुए शहीद कुलदीप राव के साथ बिताय कुछ यादगार पलोग को भी शेर किया है मनोज कुमार राव ने बताया कि शहीद कुलदीप सिंग राव का बचपन से ही पाइलेट बनने का सपना था इस सपने को उन्होंने कड़ी मेहनत और लगन से पूरा किया करिद दो महीने पहले कुलदीप राउ परिवार के साथ तीन दिन की छुटियां मनाने के लिए बागा बॉर्डर पर गए थे कुलदीप काफी खुश थे और उन्होंने बताया कि कुलदीप बहुत ही मिलन सार था और मनोच कुमार राउ ने ये भी बताया कि शहीद कुलदीप सिंग राउ की पार्थिव देह गुरुवार को ही दुपहर में धाई बजे महा से रवाना होगी और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि शहीद कुलदीप सिंग राउ को गार्ड ओफ ओनर दिया और कुलदीप सिंग की पतनी यश्मनी धाका को लेकर भी बहन और नेवी ऑफिसर अभीना मालिक को भी शहीद कुलदीप की पार्थिदेह रिसीब की है और इसके साथ ही आपको बता दे कि शहीद का शुकरवार को ही उनके प्रितक गाउं घरडाना खुर्द लाया जाएगा और इसके साथ ही आपको बता देते हैं कि उनका अंतिम संसकार होगा शहीद कुल्दीप सिंग राओ का अंतिम संसकार उनके पृत्तक गाओं चिडाना के ही वहाँ पर हुआ जाएगा और इसके साथ ही जिस जगह पे उनका अंतिम संसकार किया जाएगा वहाँ 11,000 वोल्टेज की लाइन जा रही थी और उसे बिजली विभा के करमचारियों ने हटा दिया खेतरी के नगर में ही इसको लेकर हाई टेंशन देखने को मिल रही है और सरपंच महेंतर राओं ने बताया है कि देश के लिए कुल्दीप ने जान दी है पूरे गाउ में शोक की लहर है लेकिन सब लोगों को कुल्दीप की शहादत पर गर्भ है पूरा गाउ शहीद के अंतिम संसकार में शामिल होगा राजसान के सरकारी स्कूलों के स्टूडेंट को यूनिफॉर्म फ्री दी जाएगी और इसका सीधा लाव करीब साथ लाख बच्चों को मिलेगा सरकार ने इस साल यूनिफॉर्म का कलर भी बदलने का निर्णे लिया है मुख्यमंत्री अशोग गहलोद की बजट गोशना का अमली जामा पहनाने के लिए ही राज्य सरकार परतियक स्टूडेंट पर करीब 600 रुपे खर्च करेगा हाला कि अभी ये तय नहीं है कि सरकार स्टूडेंट के बैंक खाते में राशी देगा या फिर उन्हें यूनिफॉर्म दी जाएगी राज्य के शिक्षा मंतरी डॉक्टर बीडी कल्ला ने भी बताया है कि पहली से आठवी क्लास तक की बच्चों को यूनिफॉर्म फ्री दी जाएगी और देश के कुछे राज्यों में सीधे अकाउंट में ही रुपे ट्रांसफर भी किये जाएगे दरसल यूनिफॉर्म में पैंट, शिर्ट और सकल्ट सलवार आदी के साइज का पता नहीं रहता ऐसे में बैंक खाते में ही रुपे ट्रांसफर किये जाते हैं राज्यस्थान में भी इसी तरह रुपे बैंक खाते में देने का निन्ने हो सकता है छात्रों के लिए हलके नीले रंग की कमीज और गहरे भूरे रंग दूसर को लेकर रंग की पैंट दी जाएगी और इसके साथ ही कहा जा रहा है कि लड़कियों को हलके नीले रंग का कुर्त, शर्ट और गहरे भूरे दूसर रंग की ही सलवार और सकल्ट दी जाएगी लड़कियों को डार्क ग्रे रंग की चुननी भी ओडनी होगी और सरदी में इन कपड़ों के साथ ही डार्क ग्रे कलर का कोट या फिर स्वेटर भी पहनने को दिया जाएगा वैसे तो स्टुडेंट को इसी सत्र में ही यूनिफोर्म पहननी है लेकिन इसका दबाव नहीं होगा